नमस्कार किसान साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल पर। तो किसान साथियों, बात करेंगे फरवरी महीने में लगने वाली मुख्य पाँच फसलों की, क्योंकि अभी बहुत सारे किसान साथियों के खेत खाली होने की संभावना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो मुख्य पाँच फसलें हैं, इनसे आप अच्छा उत्पादन ले सकते हैं और अभी फरवरी में आप इनको जल्दी लगाएँगे तो इनकी आपको कीमत भी बहुत अच्छी मिलेगी। तो सबसे पहले बात करेंगे भिंडी की फसल। भिंडी की फसल गर्मियों में इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि गर्मियों में इसकी सब्ज़ी सबसे ज़्यादा पसंद की जाती है और इसकी फसल में सबसे बढ़िया बात रहती है कि इसका उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है और इसमें गर्मियों में बहुत ही कम बीमारी और बीमारी और कीट का प्रकोप रहता है। तो बात करें इसकी उत्पादन की तो भिंडी की फसल में एक एकड़ में कम से कम 80 से 100 क्विंटल तक उत्पादन लिया जा सकता है और यह कम से कम आपको 15 से 20 रुपए प्रति किलो आराम से गर्मियों की फसल में बिक जाएगी। अब बात करेंगे इसके बाद में तरबूज की। तरबूज की फसल गर्मियों में सबसे ज़्यादा पसंद की जा, जाती है क्योंकि तरबूज एक फल की गिनती में आता है और इसे गर्मियों में तरबूज में तरबूज को गर्मियों में खाने से ठंडक का एहसास भी होता है तथा इसका बम्पर उत्पादन होता है गर्मियों में। इसका एक एकड़ का उत्पादन डेढ़ सौ से दो सौ, डेढ़ सौ से दो सौ क्विंटल तक उत्पादन होता है और इसमें बहुत ही कम बीमारियों का प्रकोप देखने को मिलता है। इसके बाद में बात करें खरबूज की फसल की। खरबूज की फसल गर्मियों में सबसे ज़्यादा मुनाफा देती है क्योंकि इसकी खेती बहुत ही कम क्षेत्र में की जाती है, बहुत ही कम रकबे में की जाती है तथा यह बहुत स्वादिष्ट और मीठा होता है, इसकी वजह से ये आसानी से बिक जाता है और इसकी कीमत भी बहुत अच्छी मिलती है। इसकी कीमत की बात करें तो गर्मियों में ये आपको 20 से 30 रुपए किलो के आसपास बिक जाता है तथा इसके उत्पादन की बात करें तो यह 100 से 150 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन देखने को मिलता है। किसान साथियों, अब बात करें खीरा काकड़ी की फसल की तो खीरा काकड़ी बहुत ही कम समय में अच्छा उत्पादन उत्पादन देने वाली फसल है तथा गर्मियों में इसे भी बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और इसको सबसे ज़्यादा सलाद के रूप में उपयोग किया जाता है। इसके उत्पादन की बात करें तो यह 120 से 160 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन मिलता है और यह कम से कम अपन बात करें तो यह कम से कम 10 से 15 रुपए किलो आराम से बिक जाती है। और अब सबसे मुख्य बात करेंगे मुख्य फसल तिल की।
तिल की फसल गर्मियों में लगाई जाती है, जायद फसल के रूप में लगाई जाती है। तिल की फसल बारिश में बहुत कम पैदावार देती है तथा बारिश में ख़राब होने के चांसेस रहते हैं, इसलिए इसे गर्मियों में उगाया जाता है। तिल की फसल तीन से चार सिंचाई में आराम से हो जाती है तथा इस पर गर्मियों में बहुत ही कीट, बहुत ही कम कीट पतंगों का नुकसान देखने को मिलता है। किसान साथियों, पैदावार की बात करें तो यह छः से सात क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन देती है तथा इसकी कीमत की बात करें तो यह अभी सत्रह हज़ार रुपये क्विंटल के आसपास बिक रही है। तो यह भी एक मुख्य फसल है गर्मी की, जो कि आपको अच्छा मुनाफा देगी। तो किसान साथियों, ये थी गर्मी में लगने वाली मुख्य पांच फसलें जो कि एक मोटा और अच्छा अच्छा मुनाफा आपको दे के जाएगी। तो किसान साथियों, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इससे संबंधित कुछ जानकारी चाहिए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद किसान साथियों।